भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या ने नागपुर के प्रेस क्लब पत्रकारों से बात करते समय बताया कि भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा 4 मार्च को नागपुर में आयोजित नमो महायुवा सम्मेलन की एक बड़ी रैली को संबोधित करेंगे। सूर्या ने यह भी बताया कि इस महासम्मेलन में देश भर से एक लाख से अधिक युवा भाग लेंगे।
भाजपा के इस आरोप पर कर्नाटक में कांग्रेस समर्थकों ने कर्नाटक विधान परिषद में पाकिस्तान समर्थक नारे लगाए। सूर्या ने कहा कि कांग्रेस पार्टी भारत को विभाजित करने वाली मूल पार्टी है और विभाजन कांग्रेस पार्टी के डीएनए में निहित है और यह आशा करना गलती होगी। कांग्रेस पार्टी की ओर से इसके अलावा कुछ भी नहीं, उन्होंने कहा। तेजस्वी ने ये भी दावा किया कि दक्षिण भारत बीजेपी का गढ़ होगा और आने वाले लोकसभा चुनाव में बीजेपी कर्नाटक की सभी 28 लोकसभा सीटें जीतेगी। इसी तरह तेलंगाना और तमिलनाडु से भी बीजेपी को ऐतिहासिक जनादेश मिलेगा। इसके मुताबिक केरल से बीजेपी के सांसद होंगे और आंध्र प्रदेश में बीजेपी का वोट प्रतिशत बढ़ेगा। सूर्या ने ये भी कहा कि बीजेपी की 2014 से 2019 की चुनावी जीत में देश के युवाओं की बड़ी भूमिका थी और कहा कि उनमें से ज्यादातर पहली बार मतदाता थे जो बदलाव चाहते थे।
देश में एकमात्र पार्टी है जहां युवाओं को पॉलिटिक्स में आगे बढ़ने के लिए मौका मिलता है, बिना आपके बर्थ सर्टिफिकेट को पूछे, वो भारतीय जनता पार्टी है। मैं इस फिलॉसफी का स्वयं एक उदाहरण हूं। यहां उपस्थित हम सब जो पार्टी के यहां युवा मोर्चा के कार्यकर्ता बैठे हैं, हम सब इसके लिए एक उदाहरण हैं। देश में एकमात्र पॉलिटिकल पार्टी है जहां युवाओं का प्रमोशन और एनकरेजमेंट बर्थ सर्टिफिकेट से नहीं, कैरेक्टर सर्टिफिकेट से होता है, अपने हार्डवर्क से होता है। वो भारतीय जनता पार्टी है, भारतीय जनता युवा मोर्चा है। मैं बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूं कि इस बार के चुनाव में भी बहुत सारे युवा मोदी जी के नेतृत्व में चुनाव में कंटेस्ट भी करेंगे और कई सारे युवा, करोड़ों करोड़ों संख्या में युवा मोदी जी को पूर्ण समर्थन देंगे और युवा स्पिरिट वाली, युवा केंद्रित विकास करने वाली सरकार फिर पांच साल के लिए देश में आने वाला निश्चित है।
सूर्या ने कहा कि युवाओं ने सशक्त और ऊर्जावान बीजेपी को जीत दिलाई है। पिछले 10 वर्षों में मोदी का विकास युवा केंद्रित था। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।